अरे क्या लाइव है ये? कहाँ लाइव है? आवाज चेक करो यार। 1560 से 1562 और 1562 से इसमें Akbar का अपना प्रभुत्व है। यही लिख देते हैं एक बार में, प्रभुत्व। यहां पे किसका प्रभुत्व? बैरम खान। बैरम खान के साथ Akbar का तिलवारा का युद्ध कब हुआ? पंद्रह। यहां किसका है? महामंगा। इसी को पर्दा शासन कहते हैं। और यहां पे, यहां Akbar का अपना नीति। चलिए लिख लिए, इतना इतना तो हो ही गया था। हम लोग कल ये भी पढ़ लिए थे, इसका बेटा का नाम क्या था? अधम खान ने Akbar के किस वजीर की हत्या कर दी? अतगा खान। अतगा खान की हत्या के बाद Akbar ने इसको पार लगा दिया, अधम खान को। बात क्लियर है? अधम खान ने ही मालवा पर 1561 में अभियान किया था। मालवा का शासक कौन था? बाज बहादुर। उसकी पत्नी कौन थी? रूपमती। सुसाइड कर ली। अच्छा एक बात बताइए, गढ़ कटंगा का युद्ध कब हुआ? 1564। गढ़ कटंगा की रानी कौन थी? दुर्गावती। आपको ये रानी का नाम याद रखना। दुर्गावती किसकी विधवा थी? संग्राम सिंह। बेटा का नाम क्या था? वीर नारायण। तो ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है, दुर्गावती ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि वीर नारायण को राना, राजा बजाना बनाना चाहती थी। अच्छा कौन आया था लड़ने के लिए? आसफ खान। इलाहाबाद का गवर्नर कौन था? आसफ खान। बोलो याद है ना सबको? 1562 से Akbar का अपना नीति शुरू हुआ और आपको याद है 1561 में Akbar का अभियान है, एक तो मालवा अभियान है, मालवा, इसका नेतृत्व किसने किया आप जानते हैं। 1562 में Akbar ने मेड़ता के का युद्ध किया, मेड़ता, मेड़ता ना। 1562 में ही भारमल, भारमल कहां का था? आमेर का कछवाहा शासक, कछवाहा जाति हो गई, आमेर का कछवाहा शासक। ये तो आत्मसमर्पण ही कर दिया, सरेंडर।
आत्मसमर्पण आपको ध्यान रखना है, ये आत्मसमर्पण किए थे। इन्हीं की बेटी कौन है? बेटी, बेटा, पोता सब याद रखना, हरखा बाई। एक बार थोड़ा रिवाइज करा दिए, हरखा बाई। बेटा कौन है? भगवंत दास या भगवान दास, दोनों बोलते हैं, भगवंत या भगवान दास। और इसका बेटा कौन? मान सिंह। हरखाबाई से विवाह करने के बाद भगवंत दास और मान सिंह Akbar की सेवा में चले गए थे। अरे याद है ना सबको? हरखाबाई का तो विवाह हो गया Akbar से। यही इसको किस चीज की उपाधि मिली? मरियम उज जमानी। इतना हम लोग पढ़ चुके थे। और क्या पढ़े थे? हाँ वो बेटा दोनों मर गया ना, उसका बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। पंद्रह में मिर्जा कौन कौन? हसन और हुसैन, वो दोनों तो मर ही गए थे। पंद्रह सौ तिरसठ, पंद्रह सौ बासठ, पंद्रह सौ तिरसठ और पंद्रह सौ चौसठ, ये तीन समय बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि आपको याद है कि पंद्रह सौ बासठ में Akbar ने पीओडब्ल्यू, प्रिजनर ऑफ वॉर, यानी कि दास प्रथा समाप्त किया। इसको पीओडब्ल्यू लिखते हैं, मतलब वॉर प्रिजनर जो लड़ाई में पहले होते थे युद्धबंदी, युद्धबंदियों को दास बना लिया जाता था, Akbar ने उसको समाप्त कर दिया। युद्धबंदी बेसिकली इस समय कौन थे? राजपूत, जो मेड़ता के युद्ध में थे, वो सभी राजपूत को दास बनाया गया था। Akbar सबको बोला दास बनने का कोई जरूरत नहीं, स्लेवरी, प्रिजनर ऑफ वॉर को स्लेव नहीं बनाया जाएगा, युद्धबंदियों को दास नहीं बनाया जाएगा। इंपॉर्टेंट बात है। क्यों ऐसा हुआ? क्योंकि याद है आपको पंद्रह सौ बासठ में ही Akbar के खिलाफ तो बहुत षड्यंत्र हो रहा है, इसके अंदर है Akbar के खिलाफ बहुत षड्यंत्र हो रहा है, मौलाना भी विद्रोह कर रहे हैं, लेकिन पंद्रह सौ बासठ में जब शादी करके आया था तो इसके लिए पागल हाथी के सामने राजपूत अपना जान दे दिए थे कि नहीं? तो ये कह रहा है कि एक तरफ ये लोग मेरा जान बचा रहा है, ऊपर से इसको काफिर कह रहे हैं। पंद्रह सौ बासठ में दास प्रथा समाप्त किया। पंद्रह सौ तिरसठ में तीर्थ यात्रा टैक्स समाप्त किया। तीर्थ यात्रा टैक्स समाप्त किया। तीर्थ यात्रा टैक्स समाप्त करने में हरखाबाई का भी इंपॉर्टेंट रोल है। और आपको जान के सब, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, सुनिए, तीर्थ यात्रा कर समाप्त करने का कारण भी है। तीर्थ यात्रा कर समाप्त करने का क्या कारण है कि मथुरा में राजपूत जो इनके सेना में थे वो टैक्स सॉरी पेमेंट बढ़ाने का बात कर रहे थे। तो Akbar ने कहा पेमेंट काहे बढ़ाना है? तो कह रहा है कि हमको यमुना में नहाने के लिए टैक्स देना पड़ता है, गंगा स्नान करने के लिए टैक्स देना पड़ता है, मंदिर जाने के लिए टैक्स देना पड़ता है। इसीलिए Akbar ने कहा कि हम पिलग्रिमेज टैक्स ही समाप्त कर देंगे। कोई नहाने के लिए गंगा में, तुम ही सोचो पहले गंगा नहाने के लिए टैक्स देना पड़ता था, यमुना नहाने के लिए भी टैक्स देना पड़ेगा। तो नहाने, नदी में नहाने के लिए कोई टैक्स नहीं देना है, मंदिर जाने के लिए भी कोई टैक्स नहीं देना है। ये तीर्थ यात्रा कर समाप्त किया। अब 1564 में तो ऐसा काम किया कि मौलानाओं में हड़कंप मची। 1564 में इसने जजिया ही समाप्त कर दिया, जजिया कर समाप्त। बहुत बड़ा स्टेप है, आज से पहले कोई सोचा भी नहीं था Akbar से पहले। 1564 में जजिया ही समाप्त कर दिया। देखो हम आपको बताए थे कि शरीयत के हिसाब से चार प्रकार का टैक्स है, जजिया, जकात, खुम्स, खराज। खुम्स का मतलब लूट का धन। चार प्रकार का टैक्स है, सुन लो पहले, ये पूरा पढ़ा हुआ आपका। चार ही टैक्स है शरीयत के अनुसार। इस्लामिक राज्य में चार टैक्स लग सकते हैं, खुम्स, खुम्स और खराज। खुम्स और खराज, पहले तो ये समझो खुम्स क्या है, लूट के धन में हिस्सा। अगर अगर कोई राज्य किसी को लूटता है, किसी दूसरे राज्य में युद्ध हुआ, लूट हुआ, तो लूट के धन में 20% यानी एक बटे पांच, बीस परसेंट राजा के पास रहेगा और चार बटे पांच, अस्सी परसेंट सैनिक के पास रहेगा। यही तो खुम्स था। अलाउद्दीन खिलजी ने कहा कि देखो बहुत बढ़िया बात कि अगर लूट हुआ, जो सैनिक लड़ने गए उसको अस्सी परसेंट मिलेगा, बांटेगा लोग। लेकिन अलाउद्दीन खिलजी ने कहा कि तब मिलता था जब सैनिक को वेतन नहीं मिलता था, सिर्फ लड़ाई हुआ, चलो रे लड़ने, लूटोगे तो तुम्हारा अस्सी परसेंट। लेकिन अलाउद्दीन खिलजी तो राजा है, वो है पहला अलाउद्दीन खिलजी जिसने कि सैनिकों को वेतन देना शुरू कर दिया। जब सैनिक वेतन भी लेगा, अस्सी परसेंट टैक्स में भी हिस्सा ले लेगा तो गड़बड़ है। इसीलिए अलाउद्दीन खिलजी ने इसको पलट दिया था। अलाउद्दीन खिलजी ने कहा कि अस्सी परसेंट राजा लेगा, बीस परसेंट सैनिक को मिलेगा। क्यों? क्योंकि तुमको वेतन तो दे ही रहे हैं, बोलवे नहीं करना है। तो खुम्स वहां से चेंज कर गया। पहले खुम्स क्या था, लूट के धन में अस्सी परसेंट सेना, बीस परसेंट राजा, एक बटे पांच राजा, चार बटे पांच सेना। अलाउद्दीन ने कहा कि तुमको हम महीना महीना पैसा भी दें, इधर भी, तो उल्टा कर दी, अस्सी परसेंट राजा, बीस परसेंट सैनिक। खराज, खराज तो भूमि टैक्स है जो हर जगह लगता है, लैंड पर लगने वाला टैक्स, भू भूमि कर।
आपके पास जमीन है, खेती कर रहे हैं तो आपको टैक्स देना होगा। भूमि पर लगने वाले टैक्स को खराज कहते हैं। क्या दिक्कत है इसमें, तो हर जगह लगता है। तीसरा, तीसरा है दोस्त जकात। जकात, जकात का मतलब जो भी मुस्लिम है वह अपनी आय का, इनकम का दस प्रतिशत, ज्यादा भी दे सकते हैं, दस प्रतिशत फिक्स है कि इनकम का एक बटे दस दान देंगे। किसको? नीडी को। नीडी मतलब जिसको जरूरत है उसको दान, किसी और को नहीं। जरूरतमंद को अपनी इनकम का एक बटे दस दान दीजिए। ऐसे दान मत दीजिए कि दे रहे हैं तो यूट्यूब पर वीडियो भी बना रहे हैं कि देखिए हम पैसा दे रहे हैं, नहीं, पता भी नहीं चलना चाहिए दाएं हाथ को अगर बाएं हाथ से दान दे रहे हैं, तो अपने हाथ को भी नहीं पता लगाना है। यह है जकात। बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट। जकात का मतलब नीडी को, जरूरतमंद को, जरूरतमंद को एक बटे दस किसका? इनकम का, आय का। क्या करना है? दान देना है, बता के नहीं, चुपचाप दान दे दो। और चौथा जो टैक्स देख रहे हो यही इस्लामिक राज्य में है, जजिया। अब देखो कॉन्सेप्ट जजिया का। जजिया का मतलब क्या है पहले सुन लीजिए। देखो जो भी इस्लामिक स्टेट होता है, जो भी इस्लामिक स्टेट है, वहां इस्लाम धर्म के लोगों को छोड़कर और कोई भी व्यक्ति सेना में सेवा नहीं दे सकता है। मतलब इस्लामिक स्टेट में मुस्लिम को छोड़कर कोई सैनिक नहीं बनेगा। जब सैनिक, सिपाही ये सब मुस्लिम को छोड़कर नहीं बनेगा तो बाकी लोगों को सुरक्षा प्रदान कर रहे हैं मुस्लिम। सुरक्षा प्रदान करने के लिए, आपकी सेफ्टी सिक्योर करने के लिए, आपकी सेफ्टी को इंश्योर करने के लिए जो टैक्स लगता है वो जजिया है। जजिया टैक्स ढाई परसेंट होता था, ढाई परसेंट, टू पॉइंट फाइव परसेंट। देख लो, जकात दस परसेंट होता है, आई टू पॉइंट फाइव, अढ़ाई परसेंट जजिया, वो भी किस लिए? क्योंकि तुम सेना में नहीं जा सकते, इसीलिए आपकी सेफ्टी के लिए ऊपर से महिला, ब्राह्मण, सन्यासी, बच्चा, विकलांग, इनसे टैक्स नहीं लिया जाएगा। बोलो इसमें क्या गलती है? जजिया किससे किससे नहीं लिया जाएगा? सन्यासी यानी ब्राह्मण से, महिला से, और बच्चे से, और जल्दी बोलो विकलांग, डिसेबल, इन सबसे जजिया नहीं लिया जाएगा। जजिया किससे लिया जाएगा? जो इस सब कैटेगरी में नहीं आते हैं, कमाते हैं। आपकी सेफ्टी को इंश्योर करने के लिए, सुनिश्चित करने के लिए मात्र अढ़ाई परसेंट टैक्स दीजिए। और जो मुस्लिम है उनको अपनी आय का दस प्रतिशत दान करना होता था। आप बताइए जजिया कहां गलत था? अगर आप सेना में नहीं है तो आपकी सेफ्टी के लिए आपको टैक्स तो देना पड़ेगा, और वो टैक्स था जजिया।
पहला एक शासक है फिरोज शाह तुगलक, जिसने कहा कि ब्राह्मण पे भी जजिया लगाओ, बाकी किसी पे नहीं, ब्राह्मण पे भी जजिया लगाओ। ब्राह्मण भी कमाता है। ब्राह्मण कहा जी हम कहाँ कमाते हैं, हम तो पूजा पाठ कराते हैं। बोला पूजा पाठ कराते हो तो एक हजार एक एक सौ इक्यावन वो जो मार रहे हो लास्ट में वो क्या है, ब्राह्मण पे भी टैक्स दो। तो जजिया लगाने वाला ब्राह्मण पे फिरोज शाह तुगलक, आपको याद होगा फिरोज शाह तुगलक भी ऐसा इसलिए किया क्योंकि यह खुद एक राजपूत माँ, हिंदू माँ का बेटा था और अपने आप को मुस्लिम प्रूफ करने के लिए इसने ब्राह्मण पर टैक्स लगाया। मौलाना खुश कि वाह बड़ा बेजोड़ काम किया। Akbar ने कहा कि जजिया ही समाप्त कर दो, कोई जजिया का जरूरत नहीं। क्यों? क्योंकि मेरी सेना में हिंदू भी शामिल हैं, वो अपनी सेफ्टी खुद कर सकते हैं। मेरी सेना में राजपूत भी शामिल हैं। हम जो मेड़ता के युद्ध से वीर राजपूतों को बंदी बनाए, उन युद्ध बंदियों को गुलाम नहीं बनाए, उस सेना में सहायता दे रहे हैं। उनको कम पैसा मिल रहा था, इसीलिए वो पेमेंट बढ़ाने का बात किए। पूछे पेमेंट कहां खर्चा कर रहे हो, तो सबने कहा जी हम गंगा नहाते हैं तो पेमेंट लग, टैक्स लग जाता है, तीर्थ यात्रा टैक्स लगता है। Akbar ने तीर्थ यात्रा कर समाप्त कर दिया पंद्रह तिरसठ। चौसठ में कहा जजिया भी हटाओ, जजिया समाप्त कर दिया। और जजिया समाप्त करने से मौलाना वर्ग में हड़कंप मच गया। तुम बताओ कि Akbar ने जजिया समाप्त क्यों किया? मौलाना ने कहा कि अरे राजपूत लड़की से प्यार करता है, उसी के चक्कर में जजिया समाप्त किया। अढ़ाई परसेंट टैक्स था। जजिया समाप्त होने के बाद बाकी सबके तरह दस परसेंट देना पड़ेगा, इसके चक्कर में कहां कुछ किया। जजिया समाप्त करने का उद्देश्य बस यह था कि राजपूत Akbar को अपना मान ले। जजिया समाप्त करने का उद्देश्य यह था क्योंकि Akbar को पता है कि भारत एक भारत एक धर्म का देश नहीं है, भारत को चलाने के लिए हर धर्म की इज्जत करनी हो, और एक धर्म इस्लामिक स्टेट इंडिया नहीं है, इसीलिए जजिया Akbar ने समाप्त किया। ये बात समझना, ये Akbar की पॉलिसी है। Akbar की पॉलिसी जैसे जजिया समाप्त किया, पूरा राजपूत उलट गया Akbar की तरफ की वाह बड़ा बेजोर है। इसके बाद आत्मसमर्पण का ढेर लग गया। मेवाड़ को छोड़कर जितना राज्य है राजपूत का सबने समर्पण कर दिया, चाहे मारवाड़ हो, चाहे रणथंभौर हो, कोई भी रा, राजपूत राज्य हो, सब कहा कि ठीक है Akbar ही शासन रहे, हम अधीनता स्वीकार करते हैं। सिर्फ एक मूव से सारा का सारा अधीनता स्वीकार कर लिया। बोलो समझ में आ रहा है जी? बोलवे नहीं करेंगे। तो इतना आपको लिखा दिए थे कल ही हम, पंद्रह सौ चौसठ जजिया समाप्त कर ली, लिख लिए थे ना? नहीं लिखे थे? लिखिए, ये तीनों लिखो, तीनों बहुत इंपॉर्टेंट, एकदम स्टार लगा के सब याद होना चाहिए। Akbar की पॉलिसी है ये। Akbar की पॉलिसी के दो चरण, दो, अभी तो पहला देख रहे हो, दूसरा पढ़ाएंगे पंद्रह सौ पचहत्तर से, मिजाज खुश हो जाएगा।
अमन राज, पृथ्वीराज, भास्कर कोरा, आनंद देव, स्टडी लवर, सबको गुड मॉर्निंग। लिख लिए? बस ये तीनों लिखना है, पंद्रह बासठ, पंद्रह तिरसठ, पंद्रह चौसठ। और ध्यान रखना, किसी Akbar की पॉलिसी पर केवल एक लड़की का प्रभाव नहीं है, Akbar की पॉलिसी भारत चलाने के लिए। बासठ, तिरसठ, चौसठ। जाति है, राजपूत की जाति है। लिख लिए? अरे लिखे इतना। The Rajputana policy of Akbar. सुनो ध्यान से, यहां चार गो तीन गो डेट याद रखना है, तीन नहीं एक्चुअल में पांच याद रखना पड़ जाएगा आपको। पंद्रह सौ अड़सठ, ध्यान से सुनना, अभी लिखो नहीं, लिखवा देंगे हम। पंद्रह सौ उनहत्तर, पंद्रह सौ सत्तर, पंद्रह सौ बहत्तर, पंद्रह सौ छिहत्तर। पंद्रह सौ बहत्तर में एक और पंद्रह सौ बहत्तर याद रखना, मतलब दो बार। अभी समझाते हैं क्या, ये सब डेट एकदम याद चाहिए, पूरा बढ़िया से सुनो। पंद्रह सौ अड़सठ में क्या हुआ, पंद्रह सौ चौसठ तक तो आप देख रहे हैं कि जजिया समाप्त कर दिया है Akbar और आराम से अपना खुश। पंद्रह सौ अड़सठ में क्या हुआ पहले ही समझिए। देखो, Akbar का पंद्रह सौ बासठ में शादी हुआ है, हरखा बाई से। अब 1564 में उसको दुगो बेटा हुआ, जुड़वा, और दोनों पार भी लग गया। बोलो याद है ना सबको? 1564 में जजिया उजिया ही समाप्त किया। इसके बाद इसको बच्चा नहीं हो रहा, बेटा नहीं हो रहा है, बेटी भी नहीं हो रही थी, इसको बच्चा ही नहीं हो रहा है। 1568 में इसने डिसाइड किया कि अब हम इस आगरा के, आगरा में रहता था ही, आगरा में रहेगा ना, ध्यान से सुनो, उत्तर प्रदेश में जगह आगरा, इधर दिल्ली है, इधर यहां आगरा, तो आगरा में रहता था। आगरा के बगल में एक सूफी संत आए थे। आज जहां फतेहपुर सीकरी है, अभी देखो 1571 में स्थापना करेगा Akbar ही फतेहपुर सीकरी का। 1568 में यहां एक सूफी संत आए थे, चिश्ती संप्रदाय के। आपको हम पढ़ाएंगे सूफी चार संप्रदाय भारत में आए, ठीक है, ध्यान दो। सूफी संप्रदाय एक संत थे, इनका नाम था शेख सलीम चिश्ती। नाम बोलो, शेख सलीम चिश्ती। और ये इनसे मिलने गया था Akbar कि मुझे पुत्र नहीं हो रहा है। शेख सलीम चिश्ती के पास गया सूफी से कि आखिर हम कुछ गलती कर रहे हैं क्या, अपनी पॉलिसीज को बताया, जजिया समाप्त करके कोई मिस्टेक हो गया, मन में आ ही जाता। शेख सलीम चिश्ती ने कहा कि कुछ नहीं, बहुत बढ़िया काम, बढ़िया काम कर रहे हो तुम, एक काम करो, तुमको पैदल, आप सोचो कि आगरा से पैदल राजस्थान जाओ, और राजस्थान में कहा, अजमेर। आगरा से पैदल जाओ राजस्थान अजमेर, खाली पैर। राजस्थान अजमेर का मतलब बालू, रोड नहीं बनल था पहले कि सर मोदी जी तो रोड बना दिए थे, ये सब नहीं सोचना। खाली पैर बालू पर पूरा गर्मी में, बादशाह है उस समय का, अब पैदल चल दिया। आगरा से कहा अजमेर। अजमेर में चिश्ती संप्रदाय के भारत में संस्थापक थे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, और वही चिश्ती जी की दरगाह है जिसको अजमेर शरीफ की दरगाह कहते हैं। ध्यान सुनो। और Akbar यहां से 1568 में पैदल पैदल खाली पैर, पूरा हाथी उथी सेना उना पीछे है कि कोई हमला नहीं कर दे, ये पैदल चल रहा है, ये पैदल यहां से यहां तक पहुंचा, अजमेर पहुंचा, और आखिरकार अजमेर पहुंचा। अजमेर पहुंचने के बाद चिश्ती, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह में सजदा किया और कहा कि हमको जिल्ले इलाही बोलने वाला सब है, हमको आप सब कुछ दिए हैं, आपने सब कुछ बख्शा, लेकिन एक पुत्र नहीं। बड़ा फेरा में है। 1568 में ही इस तरह का किया। अब 1568 में जब ऐसा किया, 1569 में इसको एक बेटा हुआ।
अब हो गया बेटा। पंद्रह सौ उनहत्तर में एक बेटा हुआ, इसी के नाम पर अपना बेटा का नाम रखा सलीम। सलीम। अब सलीम इसके गुरु थे, तो गुरु का नाम इज्जत से लेना होता, भले तुम लोग नहीं लेता होगा बात अलग, लेकिन यहां इज्जत से लेना होता था गुरु का नाम। तो सलीम ही नहीं बोलता था, ये बोलता था सलीम तो शेख है, इसको शेखू बोलता था। कहता था ये मेरा शेखू बाबा है। और शेखू बाबा बहुत शेखिए में था, दुलरवान है, माए के भी दुलार, दूगो बेटा पहले मर चुका था। अरे हरखा भाई का दूगो पहले ना मर चुका है, तो जो वो करे सब एकदम सब सही है। ये जहांगीर यही है, यही जहांगीर है, भारी पियक्कर हो जाता है। आगे देखोगे भारी पियक्कर हो जाता है अनारकली के चक्कर में, अभी देखेंगे थोड़ा देर में, अभी ध्यान से सुनो। चलो अभी सुनो, पंद्रह अड़सठ में आप देखें कि Akbar अजमेर में है, पंद्रह सौ उनहत्तर में उधर बच्चा हुआ, बोलो हाँ या ना, जब वापस गया तब ध्यान दो, Akbar पंद्रह अड़सठ में अजमेर में, और इसी पंद्रह सौ अड़सठ में, यही पंद्रह सौ अड़सठ में Akbar ने अजमेर के बगल में एक राज्य है मेवाड़, और मेवाड़ के राजा है राणा उदय सिंह। राणा उदय सिंह, इनके बेटे हैं महाराणा प्रताप। ये राणा नहीं है, महाराणा प्रताप सिंह। इनको महाराणा कहा गया। क्यों महाराणा कहा गया अभी तुम ही समझ जाओगे। राणा उदय सिंह के बेटे हैं राणा प्रताप सिंह, लेकिन इसको राणा नहीं महाराणा कहते हैं। आ इसका बेटा है राणा अमर सिंह। ये तीनों खानदान तुमको क्लियर चाहिए। बोलो राणा उदय सिंह, प्रताप सिंह, अमर सिंह। उदय प्रताप अमर, बोलो क्लियर है? उदय सिंह, प्रताप सिंह, अमर सिंह। अब Akbar पंद्रह सौ अड़सठ में मेवाड़ के पास है, अजमेर के पास, और कहा कि मेवाड़ कौन सा राज्य है, मेवाड़ को जीतना। क्यों? क्योंकि इसको जाना है गुजरात। गुजरात क्यों? गुजरात पहले तो भारत से मक्का जाने का रास्ता है, दूसरा गुजरात अकूत संपदा है, व्यापार का मार्ग है, अकूत संपदा। व्यापार भारत में दो ही जगह से होता है, बंगाल और गुजरात। गुजरात बहुत इंपॉर्टेंट है व्यापार के लिए, और बिना व्यापार के आप आर्थिक स्थिति मजबूत कर ही नहीं सकते। यानी Akbar को गुजरात चाहिए, Akbar को मालवा चाहिए, मालवा तो इसके पास भी है, लेकिन ये गुजरात जाएगा कैसे आगरा से? तो या तो विंध्याचल पर्वत टप के जाए। अब सोचो कि कोई राजा को गुजरात जाना हो और घोड़ा से पहाड़ टपे, बड़ा मुश्किल काम है। एक को पहाड़ तो रहे, काली पहाड़ के है, मोटरसाइकिल चलाओ, नहीं, विंध्याचल पर्वत बहुत बड़ा पहाड़, विंध्याचल पर्वत पार करने से अच्छा है कि राजस्थान होके जाओ, और राजस्थान के रास्ते में आता है मेवाड़। इसका मतलब मेवाड़ पर Akbar का शासन होना ही चाहिए, क्योंकि अगर गुजरात चाहिए तो, और गुजरात चाहिए ही चाहिए। पंद्रह सौ अड़सठ में Akbar ने मेवाड़ पर घेरा डाल दिया। मेवाड़ का घेरा डालने के बाद उदय सिंह को चिट्ठी भेजा कि आप ही राजा रहिए, हम बहुत लिबरल आदमी है, देखिए जजिया वजिया भी समाप्त कर दिए, बाकी सारे राजपूत मेरा समर्पण कर रहे हैं, आत्मसमर्पण, राजा आप ही रहिए, कोई दिक्कत नहीं, हमको रास्ता दे दीजिए, हम जाएंगे गुजरात के लिए, और क्योंकि हम बार बार जाएंगे इसीलिए अधीनता मेरा स्वीकार कर लीजिए। उदय सिंह ने स्वीकार नहीं किया, बोला प्राण जाए पर वचन नहीं जाए। तुम क्या समझा, कमजोर आदमी है, लड़ लो जितना देर लड़ना है, हम नहीं हटेंगे। चार महीने तक मेवाड़ का घेरा डाला, चार महीना तक पूरे किला को घेरे हुए कि बाहर निकलो, कब तो खाना खत्म होगा, किला के अंदर ही सब कुछ है, बाहर नहीं निकल रहा। चार महीना के बाद किला के अंदर खाना खत्म होने लगा। सभी लोगों ने कहा कि आप मालिक क्या करें राणा साहब, खाना कैसे खाएंगे, खाना खत्म हो रहा है, बच्चा रो रहा है। तो उदय सिंह को धीरे से, उदय सिंह ने कहा कि आगे जाएंगे तो दिक्कत हो जाएगा। चार महीना के बाद इधर Akbar भी औकता गया है, Akbar भी औकता गया, और Akbar के जीवन पर यह एकमात्र काला धब्बा है, एकमात्र काला धब्बा है कि गुजरात सॉरी राजस्थान के मेवाड़ में चार महीना के घेरा डालने के बाद Akbar ने कत्लेआम का आदेश दे दिया, और कभी नहीं दिया। Akbar ने कहा तीस हजार लोगों को मार दिया गया, तीस हजार लोगों को मार दिया गया, बाहर निकल रहा है सब भूख के तलाश में, काट दो सबको। तीस हजार लोगों को मार दिया गया। और Akbar ने पहली बार मेवाड़ में कत्लेआम करवा दिया। उदय सिंह को किसी तरह पीछे के रास्ते से फरार करवा दिया कि जंगल भागिए आप, नहीं तो समर्पण करना होगा। उदय सिंह ने बोला मर जाएंगे, शीश कट जाएगा, लेकिन झुकेंगे नहीं। उदय सिंह ने समर्पण नहीं किया। और दो इसके सेनापति हैं, जयमल और फत्ता। ये जयमल और फत्ता क्या लड़ा है भूखे। Akbar हाथी पर बैठ के देख रहा है कि वाह, एक्चुअल बहादुरी तो वीरता ये है। और जब Akbar देखा कि तीस हजार लोग मर गए और जयमल और फत्ता क्या बहादुरी से लड़ते लड़ते वीर गति को प्राप्त हुआ, ये दोनों भी शहीद हो गया, राणा उदय सिंह फरार हो गया है, तब Akbar ने मेवाड़ पर अधिकार तो कर लिया, लेकिन Akbar जब आया और कहा कि अभी राजपूत पॉलिसी हमको बदलना पड़ेगा, यही ध्यान रखना कि मेवाड़ पर आक्रमण पंद्रह सौ अड़सठ के बाद Akbar की नीति ही बदल गई। Akbar ने पहले राजपूतों के प्रति दमन की नीति अपनाई, मेड़ता का युद्ध खूब मारा, पंद्रह सौ अड़सठ मेवाड़ का युद्ध, खूब मारा, दमन की नीति है। और पंद्रह सौ अड़सठ के बाद Akbar की पॉलिसी चेंज राजपूत के खिलाफ। जैसे राजपूतों को खुश करने के लिए आप क्या किया, पंद्रह सौ अड़सठ में जैसे ये आया तो आगरा के किला, जो Akbar का किला था जहां रहते थे, उसका मेन गेट पर दो गो मूर्ति लगाया, बड़ा बड़ा। मेन गेट पर अंदर जाओगे तो पहले दो गो मूर्ति बड़ा बड़ा, और एक मूर्ति जयमल का और एक फत्ता का। फत्ता यानी फतेह सिंह, जयमल और फत्ता का दो मूर्ति मेन गेट पर आगरा किला में आज भी लगवा। जब मूर्ति लगवा रहा था तो सब मौलाना आए कि अरे हुजूर, बुत परस्ती गुनाह है, बुत, बुत मतलब मूर्ति, मूर्ति पूजा गुनाह है, मूर्ति कैसे पूज सकते हैं आप? Akbar ने कहा अरे पूजा कौन कर रहा है मूर्ति का, झुक कौन रहा है, हम तो वीरता को सलाम कर रहे हैं, वीर है, बहुत वीर, बहुत वीरता से लड़ा। और जयमल और फत्ता का मूर्ति लगवाया इसने, आज भी मूर्ति है, बहुत विशाल मूर्ति आगरा किला के मेन गेट पर। जब भी Akbar जाता था सलाम करता था झुक के ही दोनों को कि वाह क्या लड़े हो यार। पंद्रह सौ अड़सठ, लेकिन मेवाड़ के राणा उदय सिंह ने समर्पण नहीं किया, लड़ते रहे। राणा उदय सिंह लड़ते रहे। पंद्रह सौ बहत्तर वो समय है, पंद्रह सौ बहत्तर वो समय है जब उदय सिंह की मृत्यु हुई और इनके बेटा महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक हुआ। महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक जंगले में हुआ, क्योंकि मेवाड़ पर तो अधिकार Akbar का हो गया। जंगले में पंद्रह बहत्तर में महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक हुआ और महाराणा प्रताप का जब राज्याभिषेक हुआ तब इसने, Akbar ने करुचि को भेजा, अतका खान करुचि को कि जाओ समझाओ, बाप तो नहीं समझा, कम से कम वो समझ कि हम कुछ कह रहे हैं, राजा आप ही रहिए, अधीनता स्वीकार करना है बस। महाराणा प्रताप नहीं माने। फिर भगवान दास को भेजा कि तुम जाओ, तुम समझाओ। दूसरा दूत, देख लो खाली दूध पे दूध जा रहा है। भगवान दास को भेजे महाराणा प्रताप से मिलने, बोले नहीं मिलेंगे। फिर मान सिंह तीसरा दूत, थर्ड एम्बेसडर मान सिंह गए महाराणा प्रताप को समझाने कि आप भी राजपूत, हम भी राजपूत, क्या दिक्कत है, Akbar लिबरल है, उसी का अधीनता रहेगा। महाराणा प्रताप नहीं माने कि तुम बिक गए हो, हम नहीं बिके, माने ही नहीं। महाराणा प्रताप के घोड़ा का नाम चेतक था, चेतक था महाराणा प्रताप के घोड़ा का नाम। इनका भाला एक सौ किलो का था। सोचो कि एक सौ किलो आदमी उठाता नहीं है, आकर भाला था जो उंगली पे नचाते थे, एक सौ किलो का भाला आज भी है म्यूजियम। सौ किलो का खाली भाला था, आठ फीट के महाराणा प्रताप आदमी है, चेतक भी उतने लंबा। इसलिए तो कहा, सुना होगा ना, चेत करो अब चेत करो, चेतक की टाप सुनाई दी, भागो भागो भाग चलो, भाले की नोक दिखाई। रामधारी सिंह दिनकर ने महाराणा प्रताप पर बहुत सुंदर कविता लिखा।
महाराणा प्रताप अकेले आते थे तो इतना धूम मचा के भागते बहुत। अब मानसिंह का भी नहीं सुने महाराणा प्रताप, भगवान दास का भी नहीं सुने, करुचि का भी महाराणा प्रताप नहीं सुने। आखिरकार Akbar ने वापस मानसिंह को भेजा कि जाओ अब युद्ध करो जब वो नहीं मान रहे हैं। राजपूत राजपूत से लड़ रहा है, ये आपको समझना है, राजपूत राजपूत से लड़ रहा है। Akbar के आपको थोड़ा सा कहानी सुना देता, समझने में सही हो जाएगा। जब इसका शादी हुआ था ना तो मानसिंह आए थे Akbar के दरबार में, ठीक। मानसिंह का एक दोस्त था पंडित महेश दास, नाम बोलो, पंडित जी है पंडित महेश दास, ब्राह्मण, बहुत ज्ञानी ब्राह्मण। जब ही आए Akbar के दरबार में आठ गो आदमी थे और वो आठों से Akbar सलाह मशवरा करता था। एक बहुत इंपॉर्टेंट आदमी है, वो मुल्ला नाम था उनका, बहुत इंपॉर्टेंट आदमी। लेकिन इसका एगो प्रॉब्लम था कि जब खाना खाता था तो दो गो कच्चा प्याज साथे मारता था, बिना काट ले कच्चा प्याज छील लिया और मार रहा है। Akbar प्यार से इसको कहता था मुल्ला दो प्याजा, एगो प्याज नहीं। आइए भी बहुत मजाकिया आदमी है, हंसमुख आदमी, मजाक करता लेकिन ज्ञानी बहुत। मुल्ला दो प्याजा। अब तुमको जान के आश्चर्य होगा कि जब महेश दास को मानसिंह लेके आए, कहा कि बहुत ज्ञानी है, इसको अपने दरबार में रहने दीजिए। मानसिंह इसका रिश्तेदार है Akbar का। और जब आए तो Akbar पंडित महेश दास को देख के कह रहा कि अच्छा समझदार है, आपको रखना है, मेरे यहां भी एगो समझदार है, ई बोलेगा तभी रखेंगे। मुल्ला दो प्याजा। मुल्ला को इसने कहा कि मुल्ला तो जहां बना, पंडित महेश दास को बहुत बुद्धि है ऐसा मानसिंह कह रहे हैं, कुछ परीक्षा लीजिएगा। तो मुल्ला दो प्याजा ने कहा कि आप हुक्म कीजिए, परीक्षा लिया जाएगा, इम्तिहान लिया जाएगा, पास हो गया तो बढ़िया बात। Akbar देखा महेश दास के खिलाफ, यहाँ परीक्षा दोगे? महेश दास ने कहा एकदम देंगे। मुल्ला दो प्याजा ने कहा कि बस एक सवाल पूछेंगे, अगर उस सवाल का आंसर दे दिए तो तुम समझदार हो, तुम नवरत्न में शामिल हो जाओगे, आठवें रत्न है तुम नौवां रत्न हो जाओ, समझदार तुम हो, ये साबित हो जाएगा। एक सवाल। Akbar फिर देखा महेश दास के खिलाफ कि ये तो बहुत मजाकिया है, उल्टा पुल्टा सवाल पूछ लेगा, हाँ मत करना, तुमको हम रख लेंगे, बुद्धि है तो। बीरबल ने कहा कि नहीं हम तैयार हैं, सवाल पूछवाइए। यही बीरबल है, इसका नाम क्या बाद में बीरबल। कहा कि नहीं सवाल पूछवाइए, वो भी बहुत बुद्धिमान। जब मुल्ला ने कहा कि ठीक है तो अगर आप तेज हैं पंडित जी तो बस ये बताइए कि मेरे मन में इस समय क्या चल रहा।
बड़ा खतरनाक सवाल पूछ दिए कि मेरे मन में क्या है। आई हंसमुख आदमी था, हंसने लगा, पूरा पूरा का पूरा दरबार हंसने लगा कि वाह ये तो फंस गया, कॉन्फिडेंस में था। ये कहा कि हम जानते हैं आपके मन में क्या। बोला क्या है? बोला हम जानते हैं आपके मन में यही है कि आप चाहते हैं कि बादशाह की उम्र चार गुनी लंबी हो जाए। हम जानते हैं कि आपके मन में है कि बादशाह की हुकूमत पूरे दुनिया में फैल जाए। हम जानते हैं कि आप चाहते हैं कि पूरी सुंदर लड़की बादशाह के हरम में हो। Akbar देखा मुल्ला के तरफ कि क्या यही सब मन में है? मुल्ला का बस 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 यही मने में था। अब तुम सोचो। और पंडित महेश दास जो बीरबल हैं ये शामिल हो गए कहां? और बीरबल से Akbar पूछता है कि बीरबल आप इतना समझदार हैं, आप ये बताइए कि राजपूत हमेशा लड़ने पे क्या उतावला, आखिर चाहता क्या है? कह रहे हैं सरेंडर कर दो तो करिए नहीं रहा, ये चाहता क्या है? बीरबल ने कहा कि दो ही चीज चाहिए इसको, एक तो चाहिए इज्जत सम्मान। Akbar का चार पांच बोरा खरीद के दे दो। बोला अरे इज्जत मिलता नहीं है मार्केट में, देना पड़ता है। कैसे देना होता है? अरे आएगा तो नहीं गला वला लगा लीजिएगा, एकदम ठीक है। छोटका छोटका भी राजपूत राजा आता था कि आप आइए जल्दी मिलिए गला, ऐसे करते थे। औरंगजेब सही नहीं हुआ। औरंगजेब नो डाउट बहुत ईमानदार आदमी था, उसका ईमानदारी का हम भी फैन, लेकिन सिर्फ ईमानदार होने से राजा नहीं बन जाते हैं, बुद्धि भी होना चाहिए, बुद्धि भी होना चाहिए। अब सोचो कि छत्रपति शिवाजी आए थे औरंगजेब से मिलने, जयसिंह एक राजपूत उनको लेके आए थे सोलह छियासठ में, सोलह सौ पैंसठ में पुरंदर की संधि के बाद 1665 में औरंगजेब से मिलने शिवाजी आए। और शिवाजी को औरंगजेब बैठा दिया उधर बेंच पे, छोटका बेंच पे, टोटल का टेबल बैठा दिया। शिवाजी कहे कि मेरा यही इज्जत है। औरंगजेब Akbar होता ना, Akbar अगर शिवाजी की जगह, हम सोचते हैं कि अगर Akbar होता औरंगजेब की जगह और शिवाजी आते, पूछता Akbar कि कौन है, तो दक्कन का शार्प शूटर है, सब जानता है दक्कन के बारे में। Akbar उसको गला लगाते और उसको लेके जाते बेडरूम में बैठिए, क्या चाहिए आपको, बोले खाना वाना लगाओ, ए, क्या क्या देखिएगा, छम्मा छम्मा, ए छम्मा छम्मा शुरू करो। <laughs> लेकिन औरंगजेब ऐसा नहीं किया, और औरंगजेब इसी गलती का परिणाम ताउम्र पूरे जीवन भुगतता रहा। पच्चीस बीस साल, बीस साल वो आदमी दिल्ली नहीं जा सका, बीस साल दक्कन में लड़ते रह गया और दिल्ली उसके हाथ से निकल गया। Akbar और औरंगजेब का कंपैरिजन नहीं हो सकता। Akbar को कुछ नहीं है, हुमायूं को क्या था, हेमू सब कुछ छीन लिया था, पूरा साम्राज्य बनाया। औरंगजेब को सब कुछ मिला, साम्राज्य विस्तार इसने भी किया, लेकिन जो नींव Akbar लगा के गया था उसको पूरा हिला दिया। इसलिए तो औरंगजेब के मरते ही पूरा का पूरा साम्राज्य मुगल मुग़ल साम्राज्य ध्वस्त हो गया और अंग्रेज हमारे पे कब्जा कर पाए। बात समझिए, Akbar इज्जत देना जानता था। बीरबल बोला इज्जत दीजिए। दूसरा बोला दूसरा क्या चाहिए यही बोलो, इज्जत तो खूब दिया जाए, इज्जत का पैसा लगता है।
कोई पैसा नहीं लगता। अब इज्जत देने का मतलब थोड़ा इज्जतदार को इज्जत देना ही नहीं कि रिक्शा वाला कहे प्रणाम प्रणाम प्रणाम, ऐसा नहीं करना है। सबके सामने नहीं झुका जाता, जिसको जरूरत है उसको इज्जत देना। दूसरा Akbar कहा कि दूसरा क्या चाहिए? बोला अरे इसको लड़ना खूब आता है। बोला अरे तो हम भी जान रहे हैं। तो बीरबल का हुजूर जान रहे हैं तो यूज करिए, लड़ाइए, लड़ना आता है लड़ाइए। अफगानिस्तानी विद्रोह कर रहे थे और लंबा लंबा अफगान, अफगानिस्तानी होता, क्या जानता है, लड़ना और कुछ नहीं आता। अफगानिस्तानी विद्रोह करे तो उधर अफगानिस्तान को लड़ने आता है, इधर राजपूतों को लड़ने आता है। Akbar ने कहा कि राजपूत को अफगानिस्तानी से भिरा दो, अफगानिस्तान का गवर्नर बना दिया मानसिंह को कि जाओ लड़ो, जाओ लड़ो। इधर राजपूत हल्ला कर रहे हैं, इधर मानसिंह को भेज दिया लड़ो। राजपूत राजपूत लड़ रहा है, राजपूत अफगानिस्तान से लड़ रहा है, राजपूतों को इज्जत दिया, जजिया समाप्त किया। Akbar के लिए राजपूत जान देने के लिए तैयार है। और Akbar क्या कर रहा है? Akbar क्या कर रहा है? आगरा में बैठ के अनारकली का मुजरा चल रहा, अनारकली का मुजरा चल रहा। सलीम तो देखता ही था, अकबरो देखता था, दोनों देखता था अनारकली का मुजरा। इसीलिए तो दिक्कत हुआ, अभी समझाएंगे कहानी, ध्यान दो सब। इधर समझो कि इसका राज्य राजपूत संभाल रहे हैं। आई इसी को कहते हैं समझदारी, जो दुश्मन को भी दोस्त बना के उपयोग कर ले, उपयोग कर, कोई कर सका, ये तो कर लिया, करके दिखाया, ये है समझदारी। बात समझ रहे हैं? 1576 में मानसिंह गया है महाराणा प्रताप से लड़ने, और यही है हल्दी घाटी का युद्ध, हल्दी घाटी का युद्ध। और हल्दी घाटी के युद्ध में मानसिंह और महाराणा प्रताप के बीच युद्ध है। हालांकि कुछ स्रोत ये कहेंगे कि महाराणा प्रताप हारे नहीं, लेकिन एक्चुअल बात है कि महाराणा प्रताप हार गए। 1576 के हल्दी घाटी के युद्ध में ही हार गए, यहां से भाग के फिर जंगल चले, आत्मसमर्पण नहीं किए, इसीलिए इसको हार नहीं भी कह सकते हो। क्यों? क्योंकि आप तब तक नहीं हारते जब तक आप हार मान नहीं लेते। हारना, महाराणा प्रताप कहते थे कि, कि अगर मेरा अभी असफलता मिला तो असफलता बस एक बात बता रहा है कि आगे हम जीतेंगे, हार मान लेंगे तब नहीं जीत पाएंगे। असफलता बस ये बताता है कि अभी लेट है, पहुंचेंगे जरूर, हार मान लिए तब थोड़े पहुंच पाए। अरे तुम तीन चार परीक्षा फेल किया, अब मान लिया कि अब नहीं होगा, तब नहीं पहुंच पाओ। चार परीक्षा फेल किए, तुम कारण समझे कि किस वजह से कौन सब्जेक्ट वीक है, उस पर जोर लगाए, तब हार थोड़े हो सकता।
पंद्रह छिहत्तर में कुल मिला के मानसिंह जीत गए थे। महाराणा प्रताप हार नहीं माने, भाग गए, जंगल में चले गए और गोरिल्ला वॉरफेयर, गोरिल्ला युद्ध जारी रखे। गोरिल्ला युद्ध का मतलब छुप के लड़ाई करें। महाराणा प्रताप को मानसिंह ने कहा कि आप आप क्या कर पाइएगा, कुछ नहीं बचा। महाराणा प्रताप मानसिंह को कहे कि घास का रोटी खाएंगे लेकिन Akbar का अधीनता स्वीकार नहीं करेंगे। ये इनकी बेटी, सॉरी, इनकी पत्नी और इनका बेटा, ये सब जंगल में, जान के आश्चर्य होगा कि घास का आटा बना के, सुखा के आटा बना के, रोटी बना के मार रहे, ये स्थिति में है, लेकिन आत्मसमर्पण नहीं किए। पंद्रह सौ छिहत्तर, 1597 में महाराणा प्रताप की मृत्यु हुई, मृत्यु हुई, तब तक राजपूत Akbar के सामने आत्मसमर्पण नहीं किया। मेवाड़ सिर्फ आत्मसमर्पण नहीं किया कि पंद्रह संतानवे में महाराणा प्रताप की मृत्यु हुई, नेचुरल डेथ। अब पंद्रह संतानवे में जब महाराणा प्रताप की मृत्यु हुई तो अमर सिंह राजा बने। अमर सिंह भी Akbar के सामने आत्मसमर्पण नहीं किए। Akbar का बेटा था जहांगीर, आ इधर था अमर सिंह। जब जहांगीर राजा बना 1605 में Akbar की मृत्यु के बाद, तब अमर सिंह ने जहांगीर के दरबार में आके सरेंडर किया और तब मेवाड़ पर मुगलों का अधिकार हुआ। बात समझना, Akbar के जीते जी मेवाड़ पर अधिकार नहीं हुआ। बाकी जितना राजपूत राज्य है सब पंद्रह सौ उनहत्तर में बीकानेर आत्मसमर्पण, 1570 में रणथंभौर आत्मसमर्पण, 1568 में मेवाड़ का घेरा। अब सुनो ध्यान से, जो जो पढ़े हो पहले दिमाग में सेट करो। 1568 में मेवाड़ का घेरा 4 महीने तक, कत्लेआम, जयमल और बोलो ना जी फत्ता। कहां बनाए मूर्ति? आगरा के मेन गेट पर, पंद्रह उनहत्तर। दिमाग में सेट है सबको? अरे बोलो। और पंद्रह सौ उनहत्तर में बीकानेर ने आत्मसमर्पण किया। यही साल जहांगीर पैदा हुआ। जहांगीर के पैदा होने के बाद Akbar ने 2 साल बाद 1571 में शेख सलीम चिश्ती के लिए आगरा के बगल में फतेहपुर सिकरी शहर बसाया कि आप यहीं रहते हैं, आपके लिए ही जगह है फतेहपुर सिकरी। 1571 में फतेहपुर सिकरी की स्थापना किसने करी? Akbar ने। पंद्रह सौ उनहत्तर में बीकानेर आत्मसमर्पण, 70 में रणथंभौर आत्मसमर्पण, 72 में महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक, आत्मसमर्पण नहीं राज्याभिषेक। 4 साल डेलीगेशन गया Akbar की तरफ से, अरे मान जाओ यार, मान जाओ यार, उच्च मनसब दे देंगे, आत्मसमर्पण नहीं। 1576 में हल्दी घाटी का युद्ध किसके किसके बीच? हिंदू और मुस्लिम के बीच है। तुमको जान के आश्चर्य होगा कि इधर से मानसिंह है, अब महाराणा प्रताप के तोपची हैं हसन खान मेवाती।
हसन खान मेवाती को हिंदू मुस्लिम का युद्ध है, सोचना भी नहीं। हसन खान मेवाती इधर से लड़ रहे हैं। पंद्रह छिहत्तर में इनकी हार हुई। मानसिंह ने कहा कहे घास की रोटी खा लेंगे लेकिन आएंगे नहीं। चेतक किसके घोड़े का नाम? महाराणा प्रताप। कितना किलो का भाला था? ये सब भाला उला से मतलब नहीं, लेकिन एक बार सवाल पूछा, ये तो बहुत इजी सवाल है, चेतक किसके घोड़े का नाम था? महाराणा प्रताप। महाराणा प्रताप के बेटे का नाम अमर सिंह। अमर सिंह ने किसके यहां आत्मसमर्पण किया? जहांगीर। पंद्रह सौ छिहत्तर। अच्छा पंद्रह सौ बहत्तर सर एक और लिखे हैं, क्योंकि एक और इसलिए लिखे हैं कि यहां पर पंद्रह सौ बहत्तर में मेवाड़ से Akbar आगे निकल गया था। अब पंद्रह बहत्तर का जो बात देख रहे हो, यही पंद्रह बहत्तर में Akbar ने गुजरात पर अधिकार कर लिया। गुजरात पर खंभात की खाड़ी में अधिकार किया था। यही Akbar की मुलाकात पुर्तगालियों से हुई, क्योंकि चौदह सौ अंठानवे में ही पुर्तगाली आया था और अभी पंद्रह बहत्तर चल रहा। पंद्रह सौ बहत्तर में जब Akbar ने यहां, तुम ध्यान सुनो, पंद्रह सौ इकहत्तर में ही Akbar यहां आ गया था गुजरात में। गुजरात पंद्रह सौ इकहत्तर में जीता। अब पंद्रह इकहत्तर में गुजरात जीतने के बाद गया कहां? आगरा। आगरा में गुजरात फतेह के उपलक्ष्य में शेख सलीम चिश्ती के लिए फतेहपुर सिकरी की स्थापना। फतेहपुर सिकरी का स्थापना किया। Akbar को खबर आया कि गुजरात विद्रोह कर दिया है। याद करो हुमायूं के समय, हुमायूं ने जब गुजरात पर अधिकार किया था, वापस आया था तो अस्कारी भी पीछे से आ गया था। याद है कि गुजरात विद्रोह कर दिया, हुमायूं का छोड़ो विद्रोह करने दो, चलो दिल्ली अफीम चाटेंगे। अरे हाँ या ना? Akbar को ये चीज पता था कि पप्पा ये गलती कर चुके। जैसे पंद्रह इकहत्तर में Akbar फतेहपुर सिकरी बनवाया, वैसे पता चला गुजरात विद्रोह कर दिया। नौ दिन के अंदर वापस गुजरात पहुंचा और गुजरात पहुंचने के बाद फिर से गुजरात पर कब्जा किया और यहीं छह महीना रुका। गुजरात पर कब्जा नौ दिन के अंदर। अबुल फजल लिखता है कि यह विश्व में सबसे सबसे तीव्र विद्रोह दमन था। इससे नौ दिन में कोई विद्रोह दमन नहीं हुआ। आगरा से यहां पहुंच गए, तीन चार दिन तो पहुंचने में लगा, और नौ दिन के अंदर इस विद्रोह को दमन करके गुजरात को परमानेंटली Mughal साम्राज्य में मिला। बोलो पंद्रह इकहत्तर बहत्तर क्लियर है? ऐसे सवाल नहीं पूछता है पढ़ाई तुमको, इतना सवाल पूछेगा। Akbar ने पहली बार समुद्र दर्शन कब किया? हाँ तो समुद्र गुजराते में है, बंगाल उंगाल नहीं गया। पंद्रह बहत्तर के बाद बंगाल जाएगा। समुद्र पहली बार देखा पंद्रह सौ बहत्तर, पुर्तगाली से पहली बार मिला पंद्रह सौ बहत्तर, गुजरात पर अधिकार पंद्रह सौ बहत्तर, फतेहपुर सीकरी की स्थापना पंद्रह सौ इकहत्तर। किस उपलक्ष्य में? गुजरात की जीत के उपलक्ष्य में। एक बार पंद्रह इकहत्तर में जीत गया था। गुजरात जीत के उपलक्ष्य में फतेहपुर सीकरी किसके लिए? शेख सलीम चिश्ती। शेखू किसका नाम? सलीम का। दिमाग में आ रहा है? बोलबे नहीं करते।
बोलो क्लियर है सबको? इतना अब 1572 तक का Akbar का पहले काम लिखेंगे। 1572 में Akbar इतना काम करने के बाद तब कहानी सुनोगे Akbar का दूसरा पॉलिसी, और अब तुमको समझ में आएगा Akbar की उदारता कि Akbar महान क्यों है। नाहक में महान नहीं है Akbar, अभी समझ में आएगा कि Akbar महान क्यों है। 1575, 1575 इबादत खाना, तब समझ में आएगा। पहले इसको लिख लेते हैं। लिखिए Akbar की राजपूत नीति, जल्दी लिखो। लिखो, Akbar ने राजपूतों के प्रति शुरुआत में दमन एवं बाद में मित्रता की नीति अपनाई। Akbar ने राजपूतों के प्रति शुरुआत में दमन एवं बाद में मित्रता की नीति अपनाई। Akbar adopted the policy of conquest at first and then policy of friendship with Rajputs. Akbar ने राजपूतों के प्रति शुरुआत में दमन, बाद में मित्रता की नीति अपनाई। लिख लिए, नीचे लिखो 1564 तक तो करा दिए है ना। 1568, लाल कलम से 1568 लिखोगे और डैश देके लिखो। 4 महीने तक मेवाड़ का घेरा। लिख दें कि लिख लेंगे? लिख ही देते हैं। 1568, 4 माह तक मेवाड़ का घेरा, मेवाड़ का घेरा लिख लिए। कत्लेआम, यही Akbar के चरित्र पर एक सवाल उठाता है कि ऐसा Akbar को नहीं कराना चाहिए। हालांकि इसके बाद इसने माफी भी मांगी, मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पे गया, कहा इस तरह का आप व्यवस्था नहीं होगा, फिर कभी किया भी नहीं। कत्लेआम, कितना आदमी मर गए? एनसीईआरटी लिखी है 30,000 मृत्यु, एनसीईआरटी का कहना। दो बहुत इंपॉर्टेंट आदमी है, जयमल और फत्ता। जयमल और फत्ता वीर गति को प्राप्त। इस दोनों के लिए बताओ क्या किया? आगरा के किले के मेन गेट पर इनकी मूर्ति लगवाई। आगरा के किले के मुख्य द्वार पर, मुख्य द्वार पर मूर्ति।
ऐसे लिख दो दोस्त, साइड में यही लिखना ऐसे करके। मेवाड़, मेवाड़ में हालांकि हम तुमको मेवाड़ पढ़ा चुके हैं, लेकिन अभी याद करने के लिए लिखोगे उदय सिंह, राणा उदय सिंह लिख दो, ज्यादा अच्छा है। राणा उदय सिंह, ये सब भी बहुत महान आदमी है, समर्पण किया ही नहीं। राणा उदय सिंह कौन बेटा हुआ? महाराणा प्रताप सिंह। एसएससी में सवाल पूछा हुआ है, वो लिख देते हैं हम यहां। घोड़ा का नाम था चेतक। कुछ लोगों के घोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाते, जो जानवर पर भी कभी कभी आदमी का तुम देखोगे ना, जिसका मालिक खचरा होगा जानवरों खचरा होगा, ऐसा होता है। अरे कुत्ता पाले वाला को देखो, सुबह सुबह नहीं देखते हैं, सौ ग्राम का लड़की एक सौ किलो का कुत्ता घुमा रहे हैं, और संभलेगा ना <laughs> आदमी भागने लगता है कि जोर कटवा देगा सब। सुनो, राणा प्रताप के घोड़े का नाम है चेतक, सिकंदर के घोड़े का नाम है, जल्दी बोलो, बुका फेला, और शिवाजी के घोड़े का नाम है बादल। ये तीनों का घोड़ा याद रखना। सिकंदर का घोड़ा बुका फेला, महाराणा प्रताप का चेतक, और छत्रपति शिवाजी बादल। बादल उनका घोड़ा था, आ, गजब घोड़ा। महाराणा प्रताप सिंह घोड़ा का नाम क्या है? चेतक। आज चेतक घोड़ा के नाम पर सरसों तेल बिकता है। इनके बेटे कौन हुए? राणा उदय सिंह, सॉरी अमर सिंह। इस साइड में लिख ले, उम्मीद है लिख लिए होंगे दोस्त। क्या कह रहे हो? भाला, भगवान तुम्हारा भाला करे। <laughs> अरे भाला उला पूछता थोड़े है, सौ किलो का भाला था ऐसे पढ़ा दिए ना, सौ किलो का भाला पूछा गया, भाला का वजन कितना था? आपको जान के आश्चर्य होगा कि महाराणा प्रताप का जो कवच था वो पांच सौ किलो का था, वो शरीर पर पांच सौ किलो ढोते थे। हाँ बोलिए, जोर से बोलिए। हाँ, लंदन में लिख लिए? अरे लिखा तुम लोग। फिफ्टीन सिक्सटी नाइन लिखो, लाल कलम से लिखो, पंद्रह सौ उनहत्तर, फिफ्टीन सिक्सटी नाइन, रणथंभौर।
पर अधिकार। लड़ाई उड़ाई नहीं है, आत्मसमर्पण है, आत्मसमर्पण। पंद्रह सत्तर, पंद्रह सौ सत्तर, मारवाड़, बीकानेर, जैसलमेर, कोई लड़ाई नहीं, आत्मसमर्पण, अपने आप। पॉलिसी अच्छी थी ना, फ्रेंडशिप, दोस्ती करता था मारवाड़ के साथ। आत्मसमर्पण का मतलब नहीं सोचना कि तुमको गुलाम बना लेंगे। ये आत्मसमर्पण जो करता था उसको गला मिला लेता था कि वाह आप मेरे बराबर हैं, सबको ये सब छम्मा छम्मा दिखाने वाला। ये बात याद रखिएगा। लेकिन औरंगजेब रहता तो ऐसा नहीं करता, वो कहता था राजा हम है, तुम नीचे रहोगे, और इसी का परिणाम भुगता। पंद्रह सौ सत्तर लिख लिए, पंद्रह सौ इकहत्तर, पंद्रह सौ बहत्तर, बोलो किस पर अधिकार? गुजरात पर अधिकार। और ये सब हुआ ही किस लिए है? गुजरात के लिए, गुजरात पर अधिकार। पंद्रह सौ इकसठ नहीं, इकहत्तर लिखा है, गलती लिख लिए होंगे आप। पंद्रह इकसठ नहीं, पंद्रह सौ इकसठ में कैसे आ जाएगा उसमें तो Akbar पंद्रह सौ इकसठ में तो मालवा पर अधिकार किया बाबू। पंद्रह सौ इकहत्तर बहत्तर क्या लिखे? गुजरात पर अधिकार। याद करिए यही पंद्रह सौ इकहत्तर है कि गुजरात जीत के खुशी में आगरा के बगल में कौन सा शहर? फतेहपुर सीकरी की स्थापना। फतेहपुर सीकरी कहां है? आगरा में की स्थापना। फाउंडर, फाउंड मतलब एस्टेब्लिशमेंट ऑफ फतेहपुर सीकरी। गुजरात आपसे पूछेगा फतेहपुर सीकरी किस विजय के आधार? गुजरात विजय के आधार पर। गुजरात पंद्रह इकहत्तर बहत्तर क्यों लिखा है? क्योंकि लौटा, विद्रोह हो गया। जब विद्रोह हुआ तो नौ दिन के अंदर वापस आके विद्रोह दमन किया। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है Akbar की नीति कि जो जीत गए हैं, जो पढ़ लिए हैं, उससे सवाल नहीं छूटना चाहिए। ये Akbar का नीति है, यही ना नीति है जी कि पंद्रह इकहत्तर में जीत गए, अब विद्रोह कर रहे हो, तुरंत दमन। जो पढ़ाई हो गया उससे क्वेश्चन नहीं छूटना चाहिए, Akbar से ही सीख लो। पंद्रह सौ बहत्तर, अब आपको बस एक चीज लिखना है, फिफ्टीन सेवेंटी सिक्स, पंद्रह सौ छिहत्तर, बोलो कौन सा युद्ध? बहुत बढ़िया, हल्दी घाटी का युद्ध। अभी लिखना, लिखना नहीं, हल्दी घाटी का युद्ध, क्योंकि इससे पहले एक चीज लिखवाएंगे। यही लिखना बगल में पंद्रह सौ बहत्तर महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक।
दरोगा मतलब बिहार का एग्जाम में ये फेवरेट सवाल, पंद्रह बहत्तर, पंद्रह छिहत्तर, पंद्रह उनहत्तर, उनहत्तर, बहत्तर, छिहत्तर, जो देख रहे हो साल, महाराणा प्रताप का राज्यारोहण, कोरोनेशन ऑफ महाराणा प्रताप। और पंद्रह छिहत्तर में हल्दी घाटी का बैटल ऑफ हल्दी घाटी किसके किसके बीच हुआ? Mughal Sultanate का नेतृत्व करने वाले मानसिंह, राजा मानसिंह, मानसिंह, बहन का नाम मानबाई, आगे पढ़ाएंगे। और इधर महाराणा प्रताप, यहां पूछता है आपसे कि हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप के तोपची कौन थे? जल्दी बोल, अभी नहीं याद करवाई रे, बोलता नहीं है, सेनापति रख लो ना, यही तोपची भी हैं। हसन खान मेवाती, गलती से भी हिंदू मुस्लिम लड़ाई नहीं सोचना। ऐसा हम बार बार इसलिए कह रहे हैं क्योंकि कुछ प्रवक्ता ऐसे होते हैं जो कह देते हैं कि हल्दी घाटी के युद्ध में मुगलों को धूल चटाई गई थी, और ये प्रवक्ता आप जानते ही होंगे आजकल बहुत चल रहा है। मानसिंह और महाराणा प्रताप, वो सब में नहीं आना। पंद्रह सौ छिहत्तर हल्दी घाटी का युद्ध। अरे तो कौन लड़ रहा है? मानसिंह को कौन भेजा? Akbar है ना भेजा। हाँ, Akbar खुद युद्ध करने नहीं गए थे, ये आपको समझना। अभी हम कह रहे हैं जो हसन खान मेवाती गलती से लिख दिए हैं हम। हसन खान मेवाती तो यार चंदेरी के युद्ध, सॉरी खानवा के युद्ध में लड़े थे ना, तो ये जिंदे रहेगा। गलती हो गया है, थोड़ा सुधार लेंगे। अरे खानवा का युद्ध पढ़ाए थे तो हमको राणा सांगा वाला मन से निकल गया। हसन खान मेवाती तो वहां थे, हसन खान मेवाती, महमूद लोधी। यहां कौन है? हाकिम खान सूर। हाकिम खान सूर बहुत इंपॉर्टेंट है। हाकिम खान सूर गलती हो गया था, सुधार लेंगे। हाकिम खान सूर, देखो इस युद्ध के बाद, इस युद्ध के बाद महाराणा प्रताप जंगल भाग गए। इस युद्ध के बाद महाराणा प्रताप जंगल भाग गए और वहां से गोरिल्ला युद्ध को जारी रखा। गोरिल्ला युद्ध को जारी रखा, गोरिल्ला युद्ध। इस युद्ध के बाद महाराणा प्रताप जंगल चले गए और वहां से गोरिल्ला युद्ध को जारी रखा।
इसीलिए महाराणा प्रताप से हमें ये सीखना चाहिए कि सरेंडर कभी नहीं करना, गोरिल्ला युद्ध जारी रखे जब तक जीवन जिए तब तक, तभी तो इनका नाम है। सरेंडर कर देते तो अभी देखो मारवाड़ ने सरेंडर कर दिया, जैसलमेर ने सरेंडर किया, रणथंभौर ने किया, बीकानेर ने किया, उसका राजा का नाम भी नहीं तुमको पढ़ाए ना कभी पूछेगा। जो सरेंडर कर दिया उसका क्या नाम, जो लड़ते रहे लास्ट तक उनका नाम। इसीलिए लास्ट तक लड़ना है, हारना नहीं है। हार मान गए तब दिक्कत। बोलो क्लियर है सबको? अब Akbar की दूसरी पॉलिसी पढ़ोगे, लिबरल Akbar को देखोगे। अभी तो तुम देखे Akbar कैसे दमन कर रहा था, दमन कर रहा था ना। अब आप लिबरल Akbar को देखोगे, उदार Akbar को। हालांकि इसमें भी आपने देखा पंद्रह बासठ तिरसठ चौसठ, बासठ में इसने कौन सा समाप्त किया? युद्धबंदी दास नहीं बनेंगे। तिरसठ में तीर्थ यात्रा कर, चौसठ में जजिया समाप्त किया, जजिया समाप्त। पंद्रह पचहत्तर में Akbar का सबसे खतरनाक मूव है और सबसे शानदार, भारत को समझने का इससे अच्छा तरीका नहीं हो सकता। पंद्रह पचहत्तर में Akbar ने फतेहपुर सीकरी में स्थापना किया इबादत खाना। इबादत खाना, अभी इबादत खाना क्या है और इबादत खाना 1575 इबादत खाना, इबादत खाना क्या है ये हम लोग अगला क्लास में सीखेंगे, आज तो नहीं सीख पाएंगे। अब पंद्रह पचहत्तर इबादत खाना, तुम Akbar को बढ़िया समझ पाओ। आज के लिए इतना ही रहेगा। हाकिम मिर्जा अब्दुल नबी इसके बारे में सीखेंगे कल।